तो मूर्ति पूजा तो सृष्टि के आदि से प्रारंभ हो रही है और सृष्टि के अंत तक चलेगी। और मूर्ति पूजा खंडन वाले कम नहीं है, ये कलयुग है, लेकिन फिर भी पूजा होती रही। भले लोग कितना भी मूर्ति पूजा का विरोध करें, जयपुर जहां मूर्तियां बनती है पूछ के देखो, बिक्री और बढ़ रही है मूर्तियों की। करते रहो खंडन, ये सनातन धर्म है, इसकी जड़ें नीचे पाताल तक जा रही हैं, उखाड़ नहीं पाओगे बच्चों, कितना भी जोर लगा लो। <laughs> भारत के नहीं खुदाई की बात करें, विदेशों में भी खुदाई हो जाए वहां भी सनातन धर्म के चिन्ह मिल जाएंगे। ये तो भारत की बात है, क्योंकि पूरे भारत पर, विश्व पर राज किया है। राम जी चक्रवर्ती सम्राट हुए हैं। दुनिया का कोई देश ऐसा नहीं है जिसने पूरी दुनिया पर शासन किया हो, फिर भी कुछ देश बचे। एक भारत है। इस दिल्ली ने कभी पूरी दुनिया पे शासन किया? आप जानते इस बात को? हिंदुस्तान के होकर अपना इतिहास नहीं जानते, गौरवान्वित होना चाहिए आपको। दिल्ली जब इसका नाम इंद्रप्रस्थ था, यहाँ के राजा कौन थे? युधिष्ठिर। इस नगरी को किसने बसाया? भगवान श्री कृष्ण। और नाम क्या रखा? इंद्रप्रस्थ। पूरे दुनिया के राजाओं को जीत करके महाराज युधिष्ठिर ने राजसूया यज्ञ तब किया था। सब वशवर्ती हो गए युधिष्ठिर के। ये बने चक्रवर्ती सम्राट, मैंने पूरी दुनिया का एक छत्र साम्राज्य। आज इंद्रप्रस्थ एक छोटी सी कॉलोनी बन के रह गई है जमुना किनारे। एक स्टेशन का नाम है इंद्रप्रस्थ। भुला दिया गया, इतिहास के पन्नों से उड़ा दिया गया, जिसको आज लाल किला कहते हैं। यही वो स्थान है जो भगवान श्री कृष्ण ने मय नाम के दानव से नगर बसाया था, जहां जल थल दिखाई देता थल जल, दीवार द्वार दिखाई देता द्वार दीवार। तो ये नगर बसाया किसने? श्री कृष्ण ने। आज श्री कृष्ण के नाम से जिसने नगर बसाया इंद्रप्रस्थ है, वहां कोई चिन्ह? श्री कृष्ण के नाम से किसी मार्ग का नाम हो, किसी पार्क का नाम हो, युधिष्ठिर के नाम से कोई रास्ते का नाम, किसी पार्क, किसी बिल्डिंग का नाम। और जिन्होंने विदेशियों ने आकर के भारत की अस्मिता पर अटैक किया, उनके नाम से अब भी पार्कों के नाम है दिल्ली में।
हम तो मांग करते अपनी हर कथा में जब भी ये बात चलती है कि दिल्ली का वही नाम हो जो उसका पुराना नाम है, असली नाम है। दिल्ली का असली नाम है इंद्रप्रस्थ। बनेगा, थोड़ा संघर्ष है, समय लगेगा। सच्चाई को कितना भी छिपा लो, एक दिन प्रकट होगी। खुशबू आ नहीं सकती कागज के फूलों से, सच्चाई छिप नहीं सकती झूठे असूलों से। आज भी कोई लाल किले की खुदाई करते हैं, होगी खुदाई, सब जगह होगी, यदि आप एक बने रहे तो, एक दिशा में यदि आप चलते रहे तो सच सामने आएगा हिंदुस्तान का। ये विश्व गुरु था, अब भी है, छिपा हुआ है। सच्चाई सामने आएगी और सारा विश्व सुखी हो जाएगा। यदि सनातन धर्म का शासन पूरी दुनिया पे हो जाए, सारा विश्व सुखी हो जाएगा। क्यों? यही तो धर्म है जो कहता सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया वसुधैव कुटुंबकम। यही तो धर्म बोलता है, यही तो धर्म कहता है अद्वेष्टा सर्वभूतानां मैत्री करुण एवच। ये गीता का धर्म है, ये भागवत का धर्म, ये रामायण का धर्म, ये प्रेम का धर्म है। जीव और जीने दो, ये वो धर्म है। एक नूर से सब जग उपजो, कौन भले को मंदे, सब उसी के है, ये है धर्म। लेकिन फिर भी कलयुग तो कलयुग की तरह चलेगा, लेकिन सज्जनों को कुसंग का रंग ना चढ़ जाए। अभी देखता हूं मैं कई जगह सज्जनों को कुसंग का रंग चढ़ा हुआ है, उतर जाएगा जल्दी से, क्योंकि सज्जन तो सज्जन ही है ना। भले कोई दुर्जनों की भाषा बोलने लग जाए, शेर बकरी की तरह मिमियाने लग जाए, तब भी शेर तो शेर ही रहेगा ना। तो सज्जन व्यक्ति को कुसंग लग गया, यदि वो भी विपक्षों की भाषा बोलने लग जाए, कोई बात नहीं, थोड़े समय के लिए होगा, लेकिन फिर असली रूप उनका सामने आएगा। इसलिए हम उनको भी नमस्कार करते हैं जो सज्जन हैं लेकिन अभी साथ नहीं दे रहे हैं राम जन्मभूमि का, उनको भी मैं प्रणाम करूंगा और कहूंगा थोड़ा सा समय को देखो बोलते हुए।